चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समान और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुँचाएगा सारा समान 10 मिनिट में बिग ब्लिस एप, खुशियों की अपनी दुकाएगा रहेंगे, साथ ही तेज होई एक बार फिर ठंड से परिशान कर सकती हैं, दिली में आज अधिक्तम तापमान 26 डिगरी तो वही नियूंतम तापमान 13 डिगरी रहने का अनुमान है राजिस्थान के कई हिस्सों में हुई बारिश के बाद मौसम सर्थ हो गया है, वही तेज होई चलने की बज़ा से भी ठंड मैसूस की जा रही है हाला कि IMD के अनुसार अब मौसम साफ रहेगा और धूप निकलेगी, इस पूरे सपता मौसम ऐसा ही रहने की संभावना है आज के ताफमान की अगर बात करें तो अधिकतर सभी जिलों में अधिकतर ताफमान 28 डिगरी तो नियूंतम ताफमान 14 डिगरी रहने का अनुमान है वही बिहार की बात की जाए तो बिहार में नमी युक्त पचुआ हवा से मौसम में बदराव देखने को मिल रहा है ऐसे में एक बार फिर बिहार के कई छेतरों में मेग गरजन के साथ हलकी बारिश की स्थिती बन रही है वही अगले 24 गंटों में बादल चाए रहेंगे और अधिकतम ताफमान 27 डिगरी और नियूंतम ताफमान 12 डिगरी रह सकता है पंजाब की बात की जाए तो पंजाब में पिछले कुछ दिनों से रुक रुक कर हुई बारिश के बाद धंड बढ़ गई है भारते मौसम विग्यान विभाग के मुताबिक पंजाब में इस पूरे सपता बादल चाए रहेंगे केवल आज मौसम के साफ रहने का अनुमान है वहीं दो मार्च को बारिश की संभावना जताई जा रही है ताफमान की बात करें तो अधिकतर जीलों में अधिकतम ताफमान 24 डिगरी और नियुनतम ताफमान 10 डिगरी रहने का अनुमान है जम्मू कश्मीर में पिछले कुछ दिनों से लगातार मौसम में बदलाव हो रहा है और रुक रुक कर बारिश के साथ बरवारी भी जारी है भारते मौसम विज्ञान विभाग आईमडी के अनुसार आज भी कई जगहों पर बारिश की संभावना है और ये सिलसिला दो मार्च तक चल सकता है इसके बाद ही मौसम थोड़ा खुलेगा श्री नगर में आज अधिकतम ताफमान 8 डिगरी और नियुनतम ताफमान माइनस 2 डिगरी सेल्सियस रहने का अनुमान है वही जम्मू में आज अधिक्तम तापमान 22 और नियुतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रह सकता है उत्राखंड की बात की जाये तो उत्राखंड के अधिक्तर जिलों में आज दिन बर बादल चाय रहेंगे साथ ही बारिश के साथ कई इलाकों में बर्व बारी का भी अनुमान है राज्य के अधिक्तर हिस्सों में आज नियुतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस रह सकता है और अधिक्तम तापमान 13 डिग्री हिमाचल प्रदेश में बीते तीन दिन बर्व बारी और बारिश के चलते कई नियूतम तापमान में गिरावट दर्ज हुई है आज मी मौसम ठंडा ही बना रहने का अनुमान है हिमाचल के अधिकतर जीलों में अधिकतम तापमान ग्यारा डिगरी तो भही नियूतम तापमान शून डिगरी रह सकता हो वी रिड़ पोर्ड मार्केट टाइम्स टीवी